फ्रेंड्स, आप कैसे हो? चलिए आज आपको oily skin के बारे में बात करते हैं कि oily skin जिसकी हो जाती है तो वो क्या यूज करें तो उनकी स्किन नॉर्मल हो जाए। तो चलिए आज oily skin के बारे में कुछ टिप्स देती हूँ। चलिए सबसे पहले क्या करिए, सबसे पहले ना kacche doodh, जो कच्चा दूध होता है गैया का, भैंस का, किसी का भी, या जो पैकेट वाला दूध आता है, आप उसका थोड़ा सा कच्चा दूध ले लीजिए और रुई रुई से थोड़ा थोड़ा face को लेके ऐसे जैसे क्लिंजर से साफ़ नहीं करते तो वो ऐसे ही दूध से अपने face को saf करिए और छोड़ दीजिए दस मिनट तक। और दस मिनट के बाद अपना face dho lijiye और आप इसको डेली यूज करिए, इससे आपका जो oily skin है वो नॉर्मल स्किन हो जाएगा। दूसरा rice, जो चावल का आटा होता है, तो चावल के आटा को आप पानी से ना थोड़ा सा घोल बना लीजिए और उसको पंद्रह मिनट तक अपने face में लगा रहने दीजिए। फिर हल्के कुनकुने पानी से या normal pani से आप face को dho lijiye. आप इसको सप्ताह में दो बार कर सकते हैं, आप ज़रूर यूज करिए, इससे आपका oily skin अच्छा हो जाएगा। tamatar k ras, tamatar k ras रोज़ाना आप face में अपने लगाइए, थोड़ा सा कद्दूकस कर लीजिए या ग्राइंडर से पीस लीजिए या डायरेक्ट भी इसे काट के अपने face में घस लीजिए टमाटर को और ये पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इससे आपके क्या है, oily skin जो है आपका ना, तो वो धीरे धीरे निकलना हो जाए, निकलने लगेगा। उसके बाद आपका face अच्छा गोरा हो जाएगा, ग्लोइंग करने लगेगा। तो आप इसका यूज करिए। खीरा, जो खीरा होता है ना, अपना ककड़ी खीरा खाते हैं तो उसका रस और neebu k rash निकाल के अपने face में पंद्रह मिनट के लिए लगा रहने दीजिए, उसको normal pani से dho lijiye. और सबसे अच्छी बेस्ट है फेस वॉश। आप रोज़ाना फेस वॉश करिए, दिन में चार बार फेस वॉश करिए आप, इससे आपका oily skin निकल निकलने लगेगा, आपके पिंपल्स भी नहीं पड़ेंगे। तो आप फेस वॉश ज़रूर यूज करिए, ये आपके face के लिए बहुत अच्छा रहता है। honey, honey शहद, शहद अपने face के लिए बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र होता है। जैसे कोई अपन मॉइस्चराइज़र क्रीम लगा लेते तो अपना face कितना ऑयली ऑयली लगता है, तो आप ना अगर आपका चेहरा ऑयली है तो आप honey का यूज करिए, इसको पंद्रह मिनट लगा रहने दीजिए, फिर dho lijiye. इससे क्या है, धीरे धीरे oily skin आपका धीरे धीरे साफ़ होने लगेगा। उसके बाद है कि multani mitti, multani mitti आप रोज़ाना यूज करेंगे तो आपके face भी अच्छा ग्लोइंग करने लगेगा और पूरी oily skin निकल जाएगा। बहुत जल्दी multani mitti काम करता है, तो आप multani mitti का यूज करिए oily skin के लिए। और आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए और लाइक करिए।